हेलो वेलकम मैं हूं अरुण कुमार यादव और इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास आठ की प्रश्नावली दस दशमलव दो के प्रश्न दो का सॉल्यूशन और इससे पहले की वीडियोस के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां से उनको देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखो, हमसे बोला गया है उचित पैमाने और विभिन्न वस्तुओं के लिए संकेतों का प्रयोग करते हुए अपनी कक्षा के कमरे का एक मानचित्र खींचिए। ठीक है, तो मतलब हमें अपनी कक्षा का, क्लासरूम का एक मानचित्र खींचना है और हमें उचित पैमाने का यूज करना है और जो जो चीज़ें हम दिखा रहे हैं उनके लिए अलग अलग संकेत यूज करने हैं। तो यहाँ पर देखो, ठीक है, ये समझ लो ये हमारी कक्षा है। ठीक है, अब यहाँ पर जब भी हम कोई मानचित्र बनाते हैं तो ऊपर की तरफ उत्तर दिशा होती है, तो ये उत्तर दिशा हो गई, उसके नीचे ये दक्षिण दिशा हो गई। हमारे सीधे हाथ की तरफ, अगर हमारा मुंह उत्तर की तरफ है तो, तो हमारे सीधे हाथ की तरफ पूर्व दिशा होती है और इस तरफ इसके अपोजिट में पश्चिम दिशा होती है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो क्लास में एंटर करने के लिए जो सिंबल है ये दरवाजा है, यानी ये क्लास का दरवाजा है। ठीक है, दरवाजे के साथ में एक कूड़ादान रखा हुआ है। यहाँ पर बोर्ड है जिस पे टीचर पढ़ाता है और यहाँ पर टीचर के लिए एक चेयर है, कुर्सी है और ये क्या है, ये टीचर की टेबल है। ठीक है, या फिर टीचर की डेस्क है। और यहाँ पे बच्चों के लिए डेस्क है जहाँ पे बच्चे बैठते हैं। और जो ये सिंबल आपको नजर आ रहा है जिसमें दो बिंदियां हैं, ये खिड़की है। ठीक है ना, एक खिड़की यहाँ पर है और एक खिड़की यहाँ पर है। ठीक है, और जो मैंने पैमाना यूज किया है, देखो ये आठ सेंटीमीटर बाई दस सेंटीमीटर का कमरा है, तो मतलब कि यहाँ पर देखो इतना छोटा कमरा तो नहीं होगा, लेकिन पेपर पे ये आठ सेंटीमीटर है, वास्तविक में हर एक सेंटीमीटर साठ सेंटीमीटर को दर्शाता है। ठीक है ना, जो यानी कि कागज पे जो आप ये नक्शा बना रहे हो या मानचित्र बना रहे हो, यहाँ पर कागज में एक सेंटीमीटर असलियत में साठ सेंटीमीटर के बराबर है। मतलब साठ सेंटीमीटर की दूरी को हम यहाँ पर मानचित्र में एक सेंटीमीटर के अंदर दिखा रहे हैं। तो हमारा पैमाना हमें लिखना था, तो पैमाना हो गया एक सेंटीमीटर अनुपात साठ सेंटीमीटर, मतलब कि इसमें जो एक सेंटीमीटर दिख रहा है असलियत में वो साठ सेंटीमीटर है। ठीक, और प्रयोग किए गए संकेत, जो संकेत मैंने यहाँ पे बनाए हैं, देखो ये जो डिजाइन आपको दिख रहा है, ठीक है, ये संकेत किसके लिए, बोर्ड के लिए जिस पे टीचर पढ़ाता है। ये जो गोल्स आपको नजर आ रहा है ये टीचर के लिए कुर्सी है। ठीक है, हमें यहाँ पर सारे संकेत दिखने पड़ेंगे। ठीक, अब यहाँ पर देखो ये क्या है, ये जो सिंबल है, ठीक है, जिसके नीचे दो ऐसे निकले हुए हैं, ये अध्यापक की डेस्क है। और यहाँ पर ये सिंबल किसका है, ये संकेत जो है ये कूड़ेदान का है। ठीक है, जिसमें ऐसी दो बिंदियां हैं, ये क्या है, ये खिड़की है। ठीक है, और ये आपको नजर आ रहा होगा ये डेस्क है, और जिसमें एक दो तीन चार बिंदियां हैं ऐसे, एक दो तीन चार, ये दरवाजा है। ठीक है, तो ये सारे संकेत भी मैंने लिख दिए हैं, पैमाना भी लिख दिया है और एक छोटा सा बिल्कुल आसान सा मैंने एक मानचित्र भी बना दिया क्लासरूम का। ठीक है, तो उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। ये बिल्कुल बहुत स्टैंडर्ड नहीं है, क्लास एट के हिसाब से ये ओके है। ठीक है, तो आप इसको बना सकते हो, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है, फिर एग्जाम में आप हो सकता है ना बना पाओ, भूल जाओ। ठीक है, तो ये बेसिक सा एक मानचित्र था जो आपके बहुत काम आ सकता है अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो।